हाई अव्रिवन आप सबको तो पता है कि कैसे साल 2021 जो है वो इंडियन स्टार्टप एको सिस्टम के लिए एक गोल्डन येर साबित हो हैं क्योंकि ना सिरफ स्टार्टप्स को यहाँ पे फंडिंग मिलिये लेकिन एक के बाद एक स्टार्टप्स जो है वो यूनिकॉन बनते चले गए इसके साथ हमने अपने चानल में इससे पहले भी कई सारी यूनिकॉन स्टार्टप को कवर किया है और इसे सिलसले को जारी रखते हुए आज के इस वीडियो में हम ऐसे और तीन स्टार्टप्स की बात करने वाले जो की रिसेंटली ही यूनिकॉन क्लब में शामिल है कौन से वो स्टार्टप सबसे पहला है आपका नोब्रोकर दूसरा है स्पिनी और तीसरा है अप्स्टॉक्स सबसे पहले बात करें नोब्रोकर की तो नोब्रोकर.com जो है वह एक रियल इस्टेट प्लाटफोर्म है या फिर यू कह सकते हैं प्रॉपर्टी टेक किया है इस लेटेस्ट फंडिंग राउंड के बाद नोब्रोकर की जो टोटल वैलिएशन है वो बढ़कर 1.01 बिलियन डॉलर की हो गई है इसके साथी नोब्रोकर जो है वो इंडिया की ऐसी पहली प्रॉपर्टी टेक या फिर यू कहले प्रॉप टेक स्टार्टप है जो क की यूनिकॉन बन चुकी है इस लेटेस्ट फंडिंग राउंड के बाद नोब्रोकर की जो टोटल वैलिएशन है वो 2.5 ताइम्स बढ़ चुकी है इसके साथी लास्ट ताइम 2020 में उन्होंने जब फंडिंग को रेज किया था उस वक्त पे नोब्रोकर की जो टोटल वैलि इसके साथ उनका ये भी कहना है कि इस लेटेस्ट फंड्स को उन्होंने जो रेज किया है उसको वो अपने प्रोडक्ट और टेक्नॉलिजी टीम को डेवलप करने में और एक्जिस्टिंग मार्केट्स में फर्दर अपने आपको एक्स्पैंड करने में यूज करने वाले है सरफ इतना ही ने उनका ये भी कहना है कि इस फंड्स को वो लोग नए मार्केट्स में एंटर करने के लिए मार्केटिंग के पपस से खर्चा करेंगे और एक नो ब्रोकर हुड को क्रियेट करने वाले हैं जो कि मार्केट प्लेस और आप का जो है एक गेटिड कम्यूनिटी ह नो ब्रोकर ने एक स्टेट्मेंट में ये कहा है कि कोविड के दौरान हाउस बाइंग में एक डिमांड देखने को मिला एक जबर्दस डिमांड देखने को मिला क्योंकि उनका ये कहना है कि बहुत सारे ऐसे परसन ने जो है वो अब हाउस फिलिपिंग कर रहे हैं मतलब जल 3.34 करोर रूपीज का था, इसके साथी No Okayer का ये भी कहना है कि उनका जो revenue है वो हर साल triple हो रहा है No Broker का ये कहना है कि उनके पास आज के टाइम पे 1.5 करोर रेजिस्टर यूजर्स हैं और ये जो यूजर्स हैं वो कही वैए सारे शहर जैसे के जो है वो इस startup यानि कि no broker के services को use किया है अगर हां तो आपका user experience किस तरीके रहा है comments में जरूर शेर किजएगा Full stack used car trading platform Spinny ने अपने series E के funding round में 248 million dollars raise किये और उन्होंने इस amount को जो है current investors और जो कुछ fresh investors है उनसे भी raise किये Spinny ने series E round को 4 महीने के बाद ही complete कर लिया जब 4 महीने पहले उनके series D के funding round में Spinny ने Tiger Global Management से 100 million dollars raise किये थे मैं आपको बता दू कि Tiger Global और आबुधाभी growth fund ने इस investment round को lead किया था पे दोनों ने 739.7 crore rupees invest किये है उसके साथ ही इस fresh funding round के बाद Spinny के जो total valuation है वो बढ़कर 1.7 billion dollars की हो गई है मैं आपको बता दू कि Spinny जो है वो automobile industry में जो used car space है उसमें ऐसा चोथा startup बन गया है जो की unicorn बनाए जहाँ पे इस से पहले Cars24, Car देखो, Broom ऐसे दूसरे startup से जो की उस elite club of unicorns में शामिल हो चुक है Spinny की जो शुरुवात है वो साल 2015 में की गी थी जहाँ पे नीरत सिंग, मुहिद गुपता और रामानशु मोहर ने यहाँ पे मिलकर Spinny को शुरू किया था Spinny का aim यह है कि वो लोग right product जो है उनके customers को provide करवाने चाहते हैं जहाँ पे अपने operations में उन्होंने technology को embed किया हुआ इसके साथी Spinny का यह कहना है कि भाई उनका main goal जो है वो better user experience को provide करवाना है Currently Spinny की बात करें तो Spinny की जो presence है इस वक्त पे 40 major cities में है जिसमें आपका Delhi NCR, Mumbai, Hyderabad, Pune, Bangalore, Chennai, Kolkata, Ahmedabad शामिल है इसके साथी Spinny के पास आज के time पे 15 से जादा car hubs जो है वो दूसरे दूसरे शेहरों में मौजूद है छे साल पुराना ही जो Spinny है उसने एक complete value change जो है उसने अपने used car buying platform में build कर लिया है जहां पे वो लोग offline to online model के उपर काम करते हैं इसके साथी वो अपने platforms के मदद से customers को, cards को online discover करने में इसके साथी final purchase जो है वो करने में अपने centers में भी help करते हैं जरूर शेर कीजेगा, online stock broking platform Upstocks ने अपने latest funding round में Tiger Global Management से 185 crore rupees या फिर यू कहले 24.7 million dollars raise किये अल्दो ये ठीक ठीक नहीं बताया जा सकता है कि in total Upstocks ने till date कितने funds को raise किये लेकिन sources का यहाँ पर ये कहना है कि इस latest funding round के बाद जो Upstocks की expected valuation है वो 3 to 3.5 billion dollars की हो गई है इसके साथी Upstocks जो है वो 2021 का ऐसा 40 वा start-up बन गया है जो की Unicorn Club में शामिल हो चुका है मैं आपको बता दूँ कि साल 2019 से ही Tiger Global Management जो है वो Upstocks की funding round को lead करते ही है जब 2019 में Tiger Global नहीं Upstocks में 25 million dollars raise किये थे उसके बाद से ही जो firm है उसमें एक steep increase देखने को मिला है उनकी user base में क्योंकि retail participation है Indian stock market में वो भी over the period of time बढ़ा है इसके साथ ही अगर Upstocks के दूसरे finances की बात करें तो उसमें आपके Tata Conglomerate के former chief रतन Tata और कलारी Capital भी शामिल है Mumbai based Upstocks को साल 2009 में RKSV Securities नाम से establish किया गया था जहां पे उस वक्त पे श्रीनी विश्वनात, रगु कुमार, कवीता सुब्रमन्यम और रवी कुमार ने इसको मिलके शुरू किया था जिसके बाद फिर 2011 में Upstocks जो है वो retail broking segment में उत्रा और 2016 में फिर उन्होंने अपने आपको rebrand करके Upstocks नाम रग दिया इसके साथ ही Upstocks जो है वो आज के टाइम पे कई सारे दूसरे businesses के साथ भी compete करता है जिसमें आपका zero धा, grow, paytium money, angel broking और बाकी की ऐसे ही कुछ जो firms है वो भी शामिल है September 22 को दिये गए एक interview में Upstocks के co-founder शिरीनी विश्वननात का ये कहना है कि उनकी जो firm है वो यहाँ पे ना सिर्फ अपने customer base को grow करने के बात कर रहे हैं जहाँ पे वो लोग target ये कर रहे हैं कि FY 2022 के end तक वो लोग 10 million customers का एक customer base है उसको यहाँ पे develop करना चाहते हैं इसके साथ ही उनका ये भी कहना है कि आने वाले time में Upstocks जो है वो सिर्फ trades को execute करने के beyond भी वो अपने next phase of growth में दूसरे segments में भी उतरने वाला है इसके साथ ही 70% जो उनका user base है उनका first time investors है जिसमें से 80% जो है वो 18 से लेके 35 के age bracket के अंदर आते हैं जो दोस्तों आप लोग हमें comments से बता सकते हो कि आप लोग जो है Upstocks जैसे platform के use करते हो क्या आप भी यहाँ पे stock market में involved हो क्या आप भी trading या फिन investing करते हो जो भी आपके thoughts से comments में जरूर शेर कीजेगा बाके I hope जो वीडियो है वो आपको जरूर पसंद आया होगा informative लगा होगा प्लीज इस वीडियो को like कीजेगा अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेर कीजेगा और हम आपके लिए brand से related news updates, brand stories, interviews, podcast वगरा regular basis पे लेके आते रहते हैं देखते रहने के लिए हमारे चानल को subscribe करके बला इकन को जरूर दबा दीजेगा मेरे नाम तोईदर होमान है मैं आपको मिलूँगा अगली वीडियो में तब तक आप देखते रहे निक्स पिक ब्रांड को thanks for watching